जैसा कि आप सभी को पता है, आलू पालक, लहसुनी पालक और पालक पनीर में बहुत ही ज़्यादा टाइम लगता है। टेस्टी तो होते हैं लेकिन बहुत ही ज़्यादा टाइम लगता है। तो मैंने आज कम समय में और बहुत ही कम मेहनत में आज मैं पालक की बहुत ही टेस्टी recipe बताने वाली हूँ, वो भी बिना मसाले के। मसाले तो जाएंगे लेकिन बहुत ही कम। तो आज चलिए शुरू करते हैं इस पालक की बहुत ही अनोखी recipe. इसके लिए मैंने पालक को धो के अच्छी तरह से साफ़ करके कट्स कर लिया है और फिर मैंने लिए हैं एक आयरन वाले तवे और उसमें मैंने डाला है थोड़ा सा फली दाना। ये लगभग 25 ग्राम के ग्राम मेरे पास फली दाना थे और डेढ़ पाव मेरे पालक के साग है। दो मिनट इसे अच्छी तरह से भूनने के बाद आपकी गैस के स्टोव बंद कर देनी है और इसे आप तवे में ही छोड़ दें। अब चलिए आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने लिए है एक कढ़ाई और कढ़ाई में डालना है आपको बहुत ही थोड़ा सा तेल। आप जो भी तेल खाना पसंद करते हैं डाल सकते हैं। फिर मैंने डाला इसमें जीरा और सफ़ेद तिल और इसमें मेन है स्पेशल ये देखिए लहसुन की कली पंद्रह से बीस मैंने डाली है और उतना ही मैंने डाला है प्याज और पाँच से छः मैंने डाली है हरी मिर्च। और हरी मिर्च डालने के बाद आपको थोड़ा सा डालना है अदरक कद्दूकस करके। ये देखिए बहुत ही कम अदरक की क्वांटिटी रखनी है आपको और अच्छी तरह से इसे बहुत ही अच्छी तरह से सभी को भून लेना है जब तक ये लहसुन अच्छी तरह से गोल्डन ना हो जाए। और ये इसे का काम करने में एक से दो मिनट लगेंगे और इससे अच्छी तरह से आपके लहसुन अच्छी तरह से फ्राई हो जाएंगे, प्याज भी अच्छी तरह से पक जाएगी और सभी चीज़ पकने के बाद पालक की recipe में बेहतरीन स्वाद आएगा। इसीलिए इसे अच्छी तरह से पकाना है क्योंकि इसे हम लोग बिना मसाले के बना रहे हैं। तो कैसे बनाएंगे और बहुत ही कम तरीके से, अगर आपने कभी इस तरह के शॉर्टकट तरीके आप नहीं अपनाया है ना तो ज़रूर अपनाएं, बहुत ही टेस्टी लगती है। और ये देखिए अच्छी तरह से पकने के बाद ये देखिए पक रहे हैं हमारे अच्छी तरह से। और हाँ दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो ज़रूर करें इसी तरह की वीडियो देखने के लिए। और पालक की मैंने बहुत सारी नाश्ते की recipe भी डाल रखी है, आप चाहे तो जाके देख सकते हैं। और फिर वही बातों बातों में मैंने डाल दिया है पालक की भाजी को और अच्छी तरह से आपको इसे लगातार भूनते रहना है। ये देखिए आपको जैसे जैसे भूनेंगे ना वैसे वैसे इसके पत्ते क्या हो जाएंगे, बिल्कुल ही सॉफ्ट पड़ जाएंगे। तो लगातार आपको भूनते रहना है। नमक वगैरह अभी मैंने कुछ भी नहीं डालना है, इसे आपको थोड़ी देर भूनना है। और जैसे पत्ते अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए तो मैंने एक छोटा सा टमाटर का ये कट करके डाला है। ये देखिए बहुत ही कम टमाटर की क्वांटिटी रखनी है क्योंकि पूरा पालक का टेस्ट हमें लाना है। फिर मैंने इसे ढक के अच्छी तरह से पका लिया है और पाँच से दस मिनट इसे अच्छी तरह से पकाएं। पाँच मिनट में ही अच्छी तरह से ये गल जाएंगे और ये देखिए गल चुके हैं। और इसे आपको क्या करना है, एक स्पैचुला लेना है और अच्छी तरह से इसे आपको ये देखिए मैश करना है। जैसे जैसे मैश करेंगे ना पालक अच्छी तरह से गल जाएगी और मिक्स हो जाएगी और इसका टेस्ट है वो काफ़ी बढ़ जाएगा। तो इसे लगातार आपको ये प्रोसेस करते रहना है। ये देखिए बीच बीच में जैसे मैं कर रही हूँ, उसके बाद फिर से आपको ढक देना है, फिर कवर करके पकाना है जब तक इसके एक्स्ट्रा पानी जितने भी है ना पालक के अच्छी तरह से सूख ना जाए। और ये देखिए बातों बातों में सभी एक्स्ट्रा पानी अभी मेरे सूख गए हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि फली दाने का क्या काम है, तो फली दाना का भी यूज अभी हम लोग करने वाले हैं। उससे पहले आपको डालने हैं स्वाद अनुसार नमक, क्योंकि पालक हमारी अच्छी तरह से गल चुकी है, इसमें आपको नमक डालने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, इसीलिए आपको नमक बाद में डालना है। उसे फिर से अच्छी तरह से आपको पकाते रहना है। ये देखिए लगातार आपको पका के जितने भी एक्स्ट्रा पानी है सभी को आपको सुखा लेने हैं, ये बात का आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आपको डालने हैं स्वाद अनुसार धनिया। हल्का सा मैंने धनिया डाला है, धनिया से इसका टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। अगर आपने कभी पालक की भाजी में धनिया नहीं डाला है ना तो डाल के देखें, बहुत ही टेस्टी लगती है। उसके बाद मैं डाल रही हूँ फली दाना। फली दाना आपको लास्ट में डालने हैं ताकि इसमें थोड़ा सा क्रिस्पीपन भी आए और इसका टेस्ट बिल्कुल ही अलग आता है। अगर आप पहले डाल देते तो वो बात नहीं आती, इसीलिए मैंने इसमें फली दाने बाद में डाले हैं। तो तैयार हो जाएगी आपकी बहुत ही टेस्टी पालक की न्यू recipe.